नमस्कार, मैं हूं दीपक मिश्रा, आप देख रहे हैं the Indian opinion. सत्ताधारी BJP में झगड़ों और विवादों की बयार है, तो फिर क्या 2022 में उत्तर प्रदेश में akhilesh yadav की सरकार है? जी हां, ये सिर्फ एक स्लोगन नहीं है, ये एक राजनीतिक संभावना है, ये एक सियासी प्लान है और ये सियासी प्लान इस समय SamajvadiParty में खूब डिस्कस किया जा रहा है। SamajvadiParty इस समय बहुत खुश है क्योंकि बीजेपी अपना झगड़ा निपटाने में बेहाल है। क्यों बेहाल है? बीजेपी से कहा जा रहा है कि ब्राह्मण नाराज हैं, ब्राह्मण बीजेपी का बेस वोटर है। उत्तर प्रदेश में लगभग 15% के आसपास ब्राह्मणों की आबादी है। इसके अलावा ओबीसी समाज के वो वोटर जो पिछले चुनाव में बीजेपी के साथ खड़े थे वो भी असंतुष्ट हैं। अभी आपने देखा होगा कि अनुप्रिया पटेल जो कि अपना दल की नेता हैं, उनके साथ उत्तर प्रदेश में कई जनपदों में कुर्मी समाज के वोटर जुड़े हुए हैं मजबूती से। अनुप्रिया पटेल ने अपना असंतोष जाहिर किया अमित शाह से मिलके। उनकी पार्टी को उत्तर प्रदेश में कोई भागीदारी नहीं मिल रही है, पर्याप्त सम्मान नहीं मिल रहा है, वो नाराज हैं। उसके साथ ही साथ निषाद पार्टी के नेता भी मिले केंद्रीय नेतृत्व से, निषादों को सम्मान नहीं मिल रहा है, निषाद समाज की भी बड़ी संख्या है उत्तर प्रदेश में, उनके लोगों को सत्ता में भागीदारी नहीं मिल रही है, वो भी असंतुष्ट हैं। तो yogi adityanath के नेतृत्व में यूपी की जो सरकार, यूपी में जो सरकार चल रही है फिलहाल, उस पर हर तरह के आरोप और हमले भी हैं। कोरोना में मिसमैनेजमेंट का आरोप है, पंचायत चुनाव में चुनाव हारने का आरोप है, ये आरोप तो पार्टी के अंदर और संगठन से ही लगाया जा रहा है। साथ ही साथ पंचायत चुनाव में जबरदस्ती कर्मचारियों को झोंक देने का भी आरोप है, इससे भी सरकार की अलोकप्रियता बढ़ी है। सरकारी कर्मचारी भी एक बहुत पावरफुल वोटर है, उसे आप इग्नोर नहीं कर सकते। और उत्तर प्रदेश का सरकारी कर्मचारी जो है वो सरकार से बहुत नाराज है, असंतुष्ट है। हर तरह की समस्याएं उसकी हैं जिन समस्याओं को लेकर वो सरकार के टच में रहे, अपनी बात पहुंचाई, लेकिन वो समस्याएं दूर नहीं हुई और भी लोग नाराज हैं। फिलहाल ये सारी जो परिस्थितियां हैं ये akhilesh yadav के लिए बेहतर हैं। akhilesh yadav मुख्य विपक्षी दल हैं। हालांकि ये भविष्यवाणी नहीं की जा सकती कि आने वाली सरकार किसकी होगी, कौन मुख्यमंत्री की कुर्सी पर बैठेगा, ये तो समय तय करेगा, जनता तय करेगी। लेकिन अगर हम परिस्थितियों की बात करें, मायावती ने जिस तरह से लगातार पिछले कुछ वर्षों में अपने कई ताकतवर सिपह सलारों को बाहर किया है, मायावती जो उत्तर प्रदेश की राजनीति में एक समय बहुत अहम किरदार हुआ करती थी, आज भी हैं, लेकिन उनकी पार्टी की ताकत कम हुई है, ये एक सच्चाई है। लोकसभा चुनाव में उन्होंने जरूर SamajvadiParty से बेहतर प्रदर्शन किया था, लेकिन अभी भी राजनीतिक विश्लेषक उत्तर प्रदेश में SamajvadiParty को ही मुख्य विपक्षी दल मानते हैं। और बीजेपी के विकल्प की जब बात आती है, बीजेपी के अतिरिक्त किसी और के पार्टी के मुख्यमंत्री बनने की बात आती है तो अखिलेश का चेहरा लोगों के सामने ज़्यादा आता है बनिस्पत मायावती या फिर कांग्रेस के नेतृत्व के। तो उत्तर प्रदेश की जो स्थितियां हैं इसको हमें समझना होगा। पिछले चुनाव में पिछले चुनाव में उत्तर प्रदेश में समाजवादी पार्टी की जो पराजय हुई उसकी वजह प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का जो नेतृत्व था और हिंदुओं का एकजुट होना बीजेपी के साथ, ये सबसे बड़ा फैक्टर रहा। हिंदू समाज की अधिकांश जातियां बीजेपी के साथ एकजुट हैं। क्यों? क्योंकि हिंदुओं को ऐसा लगता है कि वो राजनीतिक रूप से विकल्पहीन है, बीजेपी के अलावा उनके पास कोई विकल्प नहीं। लेकिन जब साढ़े चार साल की सरकार उत्तर प्रदेश में चल चुकी है, केंद्र में सात साल की सरकार चल चुकी है, तो हिंदू समाज के लोग अब विश्लेषण कर रहे हैं। अब वो इस बात का अध्ययन कर रहे हैं कि उन्होंने इस सरकार में क्या हासिल किया, क्या उन्हें मिला, क्या उन्होंने खोया और क्या उन्होंने पाया। समाजवादी पार्टी उत्तर प्रदेश में कई बार सत्ता में आ चुकी है। उसका जो बेस वोटर है वो यादव समाज है, मुस्लिम भी उसका बेस वोटर है, उसके साथ ही साथ क्षत्रिय समाज भी लंबे समय तक समाजवादी पार्टी से जुड़ा रहा है। पहले राजनीतिक विश्लेषक ये कहते थे कि वाई एम टी यानी यादव मुस्लिम ठाकुर, ये समाजवादी पार्टी का बेस वोटर है जो कई बार उसे सत्ता का आनंद दे चुका है। और साथ ही साथ जब समाजवादी पार्टी अन्य वर्गों के लोगों को भी लड़ाती है मैदान में, ब्राह्मणों को उतारती है, अन्य वर्ग के लोगों को, ओबीसी वर्ग के अन्य जातियों के लोगों को उतारती है, एससी के अन्य जातियों के लोगों को उतारती है, तो वहाँ पर जब वो चुनाव में खड़े होते हैं अपने विधानसभा क्षेत्र में, तो वाईएमटी का भी लाभ उन्हें मिलता है और अपने वर्ग का, अपनी जातियों के वोट भी उन्हें मिलते हैं। इसके अलावा मिसलेनियस वोटर होते हैं जो जातिवाद की भावनाओं से परे उठ के किसी भी पार्टी से विचारधारा के आधार पर जुड़ते हैं। बहुत से ऐसे ब्राह्मण हैं जो कट्टर सपाई हैं, बहुत से ऐसे एससी वर्ग के दलित समाज के लोग हैं जो शायद बसपा से ज़्यादा सपा को बेहतर मानते हों। बहुत से ऐसे दूसरे वर्गों के लोग हैं जो भाजपा से किसी कीमत पे अलग नहीं होना चाहते, भाजपा को ही बेहतर मानते हैं। वहाँ पर विचारधारा काम करती है। हालांकि अधिकांश लोग, बड़े पैमाने पर लोग जातिवादी भावनाओं से गाइडेड होते हैं। ये कड़वी सच्चाई है जो कि लोकतंत्र में नहीं होनी चाहिए, लेकिन है। तो akhilesh yadav के साथ जो उनका वोटों का समीकरण था वाई एम टी यादव मुस्लिम ठाकुर, उसमें ठाकुर जरूर उनके साथ कम हुआ है। yogi adityanath का जो नेतृत्व है, पहले तो लोग योगी की जाति नहीं जानते थे, धीरे धीरे लोग जान गए कि वो क्षत्रिय समाज से आते हैं। तो ये भी एक सच्चाई है, आपने भी देखा होगा कि क्षत्रिय समाज के लोग भावनात्मक रूप से yogi adityanath से जुड़ गए सत, उनके सत्ता में आने के बाद, उनके मुख्यमंत्री बनने के बाद।
तो अगर माना जाए कि जो टी वर्ग है, जो ठाकुर वर्ग है, क्षत्रिय वर्ग है, वो अब सपा में उतनी मजबूती से नहीं है। वाई और एम, यादव और मुस्लिम समीकरण उनका अभी भी मजबूत है। हालांकि बहुत से यादव भी बीजेपी माइंडेड हो गए हैं, उनके अंदर भी हिंदुत्व की भावना प्रबल हो गई है, लेकिन फिर भी ज़्यादातर यादव समाज का समर्थन अभी भी समाजवादी पार्टी के साथ है। मुस्लिम समाज का भी ज़्यादातर समर्थन समाजवादी पार्टी के साथ है। अब ऐसे में बीजेपी के जो असंतुष्ट लोग हैं, बीजेपी के जो असंतुष्ट ब्राह्मण हैं, जो असंतुष्ट ओबीसी हैं, जो असंतुष्ट एससी हैं, बीजेपी उन्हें साधने की कोशिश तो कर रही है, लेकिन घमासान बहुत तगड़ा है। ऐसे में ये बीजेपी के असंतुष्ट लोग, बीजेपी के असंतुष्ट मतदाता यदि समाजवादी पार्टी से जुड़ गए तो akhilesh yadav की राहें आसान हो जाएंगी। akhilesh yadav पिछली बार जब सत्ता में आए थे तो उन्हें 29% के आसपास वोट मिले थे, 29% से अधिक वोट उन्हें मिले थे, तो वो उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री बन गए थे। बीजेपी को लगभग 40% वोट मिले थे, लेकिन इसलिए मिले थे कि एंटी इनकम्बेंसी फैक्टर था, akhilesh yadav की सत्ता थी उत्तर प्रदेश में। अब बीजेपी के खिलाफ भी ये फैक्टर काम करेगा। तो अगर मात्र 10% वोट भी इधर से उधर हो गए, 5% वोट भी इधर से उधर हो गए, तो सत्ता का जुगाड़ समाजवादी पार्टी के लिए बन जाएगा। सियासी आंकड़ों की बात करें तो 2017 में जो विधानसभा चुनाव हुए थे उसमें बीजेपी ने 325 सीटें हासिल की थी, प्रचंड बहुमत था और उत्तर प्रदेश के इतिहास में एक बहुत बड़ी जीत थी जो बीजेपी को मिली। जनता ने ऐसी जीत बीजेपी को दे दी जो शायद इतिहास में तो बड़ी जीत थी, भविष्य में भी इतनी बड़ी जीत हासिल करना आसान नहीं होगा। तो आप समझ गए होंगे कि जब 2012 में लगभग 29% वोटों के साथ akhilesh yadav मुख्यमंत्री बन सकते हैं, तो 2022 में जो चुनाव होना है वहां पर akhilesh yadav को थोड़ी मेहनत और करने की ज़रूरत है, जबकि एंटी इनकम्बेंसी फैक्टर भी रहेगा बीजेपी के साथ। और ये जो असंतुष्ट लोग हैं, अलग-अलग जातियों के जो लोग असंतुष्ट हैं, जिनको मनाने की कवायद में बीजेपी जुटी है, अगर ये नहीं मानते हैं, ये बिगड़े लोग समाजवादी पार्टी की ओर चले जाते हैं, तो समाजवादी पार्टी की राहें आसान हो जाएंगी और akhilesh yadav को एक बार फिर मुख्यमंत्री बनने का मौका मिल जाएगा। हालांकि ये रास्ता बहुत आसान नहीं है, कठिन है, इसके लिए बहुत मेहनत करनी पड़ेगी, इसके लिए उन असंतुष्ट लोगों को साधना पड़ेगा akhilesh yadav को। और कई बार ऐसी परिस्थितियां भी आती हैं राजनीति में जब सत्ता के लिए विचारधारा से भी समझौता करना पड़ता है, मूल्यों से भी समझौता करना पड़ता है, और ऐसा हमारे देश में ज़्यादातर राजनीतिक दल अक्सर करते भी हैं। तो akhilesh yadav के सामने एक प्रश्न है कि वो क्या बीजेपी के जो असंतुष्ट हैं उनको मिला पाएंगे, क्या वो ब्राह्मणों को समाजवादी पार्टी से मजबूती के साथ जोड़ पाएंगे, क्या वो असंतुष्ट ओबीसी जातियों को अपने साथ मिला पाएंगे, क्योंकि उनके ऊपर ये आरोप लगता है कि उनकी टॉप प्रायोरिटी में यादव और मुस्लिम रहते हैं। इस आरोप से यदि वो मुक्ति पा जाएं तो उनके लिए एक बड़ा पॉलिटिकल मार्केट, एक बड़ा जो सरल शब्दों में हम कहें कि मतदाताओं का एक बड़ा दायरा उनके लिए खुल सकता है, वो दरवाजे खुल सकते हैं जो दरवाजे फिलहाल बीजेपी के लिए खुले हुए हैं। जो नॉन यादव ओबीसी वोट है, जो नॉन मुस्लिम वोट है, एक बड़ा शेयर वोटरों का जो बीजेपी के खाते में गया था सत्रह के चुनाव पे, जिसके दम पर बीजेपी लगभग चालीस फीसदी वोट हासिल करके प्रचंड बहुमत के साथ आई थी, उसके ऊपर akhilesh yadav यदि काम कर पाते हैं और कहीं से उन लोगों को अपने साथ जोड़ पाते हैं तो उनकी राहें ज़रूर आसान हो जाएंगी और बीजेपी के लिए बड़ी मुश्किलें पैदा होंगी। ये असंतुष्ट लोग जो हैं, इनका प्रबंधन बीजेपी करती है या सपा, जो इनका बेहतर प्रबंधन करेगा वही उत्तर प्रदेश में बाईस की कुर्सी पर बैठेगा। धन्यवाद।